जय महाकाल दोस्तों, आज मैं आप सभी के सामने में एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। कल दिवाली है और दिवाली में धन प्राप्ति के टोटके, झाड़ू के टोटके और वशीकरण काजल और चर्म रोग निवारण के लिए आपको उपाय बताने जा रहा हूं। कृपया वीडियो को पूरा अंत तक देखें, तब आपको समझ में आएगा कि आपको किस प्रकार से उपाय को करना है और अपने ज़िंदगी में सुख समृद्धि धन प्राप्ति के लिए आप अपना कार्य कर सकते हैं, जिससे आपको आकस्मिक धन, रुका धन प्राप्त करने के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण टोटका आपके लिए लेकर आया हूँ। आप इस प्रयोग को जनहित जन कल्याण के लिए उपयोग करें, जिससे आपको बहुत से अत्यधिक धन प्राप्ति के धन यश वैभव प्राप्त करने के लिए आपको हो सकता है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए सबसे पहले चर्म रोग के लिए आपको हम उपाय बता रहे हैं। यदि किसी व्यक्ति को झाई हो गया हो, आंखों के नीचे में झाई हो जाता है, उसको दवा में ठीक नहीं होता, दांत खात खुजली हो जाता है, वो ठीक नहीं होता, तो आप दीपावली को रात को यह प्रयोग कर सकते हैं। यह प्रयोग करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखना है कि जहाँ पर ही भी दीपक निकाले रहते हैं जलाने के लिए, तो आपको क्या करना है, आपको आते देखे जाते देखे, लेकिन उस दीपक से, उस दिया से आपको तेल को चोरी करना है और उस तेल को ला करके अपने घर में उसी का प्रयोग करना है। तो उस प्रयोग को करने के लिए आपको क्या करना है कि उस तेल को थोड़ा-थोड़ा रोज़ आपको जो झाई है, दांत खस खुजली है, वहाँ आपको लगाना है। आप देखेंगे कि वह धीरे-धीरे वो झाई है, दांत खस खुजली है, वह ठीक होने लगता है। यह हमारे छत्तीसगढ़ में सबसे प्राचीन और असरकारी टोटका है। इसका प्रयोग आप कीजिए और अपने चर्म रोगों से आप निजात पाइए। इसके बाद आपके लिए दूसरा प्रयोग यह है कि जिन व्यक्तियों को धन की कमी है, वैभव सुख शांति की कमी है, उनके लिए एक महत्वपूर्ण प्रयोग है जो दीपावली के ही दिन आपको करना है। उसके लिए आपको एक झाड़ू ले लेना है और उस झाड़ू पर ले करके उसमें जल छिड़क करके उसमें फूल चढ़ाना है। फूल तीन प्रकार के लेना है, लाल, सफ़ेद और पीला। इन तीनों प्रकार के फूलों को लेकर के उस झाड़ू में चढ़ा देना है और चढ़ाने के पश्चात उसमें अरवा चावल सफ़ेद लेकर के उसको चढ़ा देना है और माँ लक्ष्मी जी का ध्यान करना है कि हे माँ लक्ष्मी, आप हमारे घर में आइए और धन संपदा वैभव का भंडार भरिए। इस प्रकार से आपको विनती करना है और फिर उसके बाद उस झाड़ू को अपने घर में रख लेना है।
आपको उस झाड़ू से रोज़ आपको झाड़ू लगाना है अपने घरों में। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके घर में लक्ष्मी जी खुद आएंगे और आपके चारों तरफ धन संपत्ति वैभव आपका बढ़ने लगेगा और आपका धन का कमी दूर हो जाएगा। तीसरा महत्वपूर्ण प्रयोग वशीकरण काजल बनाने के लिए आपको दीपावली के रात को ही करना है। उसके लिए आपको एक दिया में कड़वा तेल, नीम का तेल लेना है और उस तेल से आपको काजल बनाना है। तो काजल बनाने के लिए आपको क्या करना है, शाम को पीपल के पेड़ के नीचे आपको उस कड़वा ते, तेल से, नीम के तेल से आपको दिया जलाना है और दिया जलाने के बाद उसका मुंह जो है पूर्व दिशा की ओर होना है और फिर आपको उसका जो धुआं है वो धुआं को इकट्ठा करना है। तो उसके लिए आप उस दिया जलने वाले के ऊपर में एक और दिया रख देंगे, जिससे कि वह जो दिया जब जलेगा तो उसका धुआं उस दिया के में एकत्र होगा और उससे आपको काजल बनाना है। उस काजल को आपको ले करके उसमें थोड़ा तेल करके उस काजल को बनाना है और उस काजल का आपको उपयोग अपने लिए टीका वगैरह लगाने के लिए, नज़र बाधा के लिए आपको प्रयोग करना है। उस वशीकरण काजल का प्रयोग आप करते हैं तो कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके पास नहीं आएगा। भूत प्रेत, टोना जादू, ये सब आपको कुछ भी काम नहीं करेगा। आप कोर्ट कचहरी अदालत जाएंगे तो आपका कार्य बनेगा और आपका कोई भी प्रकार का जो कार्य है, कोई आपका बात नहीं सुनता है वो भी आपका बात सुनेगा। इतना कार्य का देने वाला ये प्रयोग है। तो आप इस प्रकार से आप वशीकरण काजल बना सकते। इसी प्रकार के वीडियो और जड़ी बूटियों के बारे में जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर कीजिए और इसको चारों तरफ अपने दोस्तों को फैला दीजिए ताकि वह दीपावली के दिन ये सब प्रयोग करके अपना ज़िंदगी अपना संवार सके और धन प्राप्ति के नए नए अवसर बना सके। धन्यवाद।